नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अवध लाइव चैनल पर। मैं हूं आप सभी का दोस्त और होस्ट आशुतोष तिवारी। दोस्तों आज हम जनपद अयोध्या हैरिंगटनगंज ब्लॉक में खड़े हैं और आज हमारे साथ दोस्तों एक प्रगतिशील जनपद अयोध्या के किसान हैं जो कि अचारी मिर्च की खेती बहुत ही ज़ोरदार करते हैं और पिछले सात आठ सालों से कर रहे हैं। नंबर एक की उत्पादन यहाँ पे ले रहे हैं और कई सारे पुरस्कार और सम्मान से वो कृषि के क्षेत्र में सम्मानित हो चुके हैं। तो दोस्तों अभी हम उनके खेत में ही खड़े हैं और आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त उनका जो है यहाँ पे पौधों की ग्रोथ हो रही है और बहुत बढ़िया वो खेती करते हैं। लोग उनसे सीखने और जानने भी आते हैं जनपद अयोध्या में। तो दोस्तों आज हम जानेंगे कि अचारी मिर्ची की खेती किस तरीके से की जाती है, कितनी लागत आती है, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कितना एक लाभ किसान भाई कमा सकते हैं। तो आइए हम आपको लक्ष्मण पांडे जी से मिलवाते हैं। नमस्कार पांडे जी, सबसे पहले अपना छोटा सा परिचय दीजिए हमारे किसानों के लिए।
नमस्कार। हमारा नाम laxman pandey, गांव रजौरा, बीकापुर, जनपद अयोध्या, यूपी के हैं हम।
ठीक है पांडे जी बताइए कि अचारी मिर्च की आपने खेती कब करी, इसकी नर्सरी कैसे तैयार करी और खेतों में रोपाई कब की आपने?
इसकी नर्सरी पंद्रह अगस्त के आसपास हम डाले हैं और ये पाँच अगस्त को इसकी रोपाई किए हैं।
ठीक है। ठीक है जी।
हम्म, और ये मिर्च मार्च मार्च में निकलती है। वही जब सबके यहाँ सरसों का तेल हो जाता है सारे, जिसे इसमें लगती है ये अचार की मिर्च है, तो इसमें जब सबके यहाँ सरसों अवेलेबल हो जाती है, सरसों सरसों का तेल, तब इसकी डिमांड बढ़िया बढ़ जाती है।
ठीक है जी।
तो इसीलिए इस क्रॉप को मार्च तक ले जाने में थोड़ी मेहनत है, रिस्क थोड़ा ज़्यादा है कि मार्च ऐसा इस रोपाई करें कि मार्च तक जाए।
ठीक है।
अच्छा, ये इसमें दो सिस्टम है, एक मार्च तक जाए और दूसरी बहुत लेट भी ना रहे, तो इसका बहुत विशेष ध्यान देना पड़ता है समय का।
ठीक है जी। राइट।
हम्म,
ठीक है। तो पांडे जी ये कौन सा वैरायटी है?
ये बी एन आर की वैरायटी है, एक इसमें वैरायटी दो लगी है, एक बी एन आर की लगी है, एक लगी है इनका नॉन हेम्स वालों की।
ठीक है जी। तो अभी एक एकड़ में कर रहे हैं अभी आप इसकी खेती?
हम्म, हाँ, एक एकड़ की में किए हैं इसकी, लेकिन इसका रेट बड़ा बड़ा बढ़िया रहता है।
ठीक है जी।
रेट इसका रहता लगभग मार्केट में तो डेढ़ सौ रुपये किलो तक बिक जाती है।
ठीक है जी।
और कोई एक फल बताइए जो डेढ़ सौ में बिकता हो, कोई भी नहीं बिकता।
बिल्कुल जी बिल्कुल। तो मार्केटिंग में प्रॉब्लम नहीं आती यही खेत से ही बिक जाता है?
हम्म, कोई मार्केट हाँ बिक जाता है इसे।
ठीक है जी। अच्छा पांडे जी ये बताइए कि कौन कौन सी बातों का ख्याल रखा आपने, इसकी खेती आप पिछले कई सालों से कर रहे हैं?
यही वही मिर्च वाली समस्या है, इसमें माइट ना लगे और ये कीड़े उड़े ना लगे, साफ सफाई खेत के होता रहे बस।
ठीक है जी। अच्छा, जो किसान भाई देख रहे हैं वीडियो, कुछ अलग हटके करना चाहते हैं, तो अचारी मिर्च की खेती कर सकते हैं, इसमें लाभ है?
हाँ, कर सकते हैं, कर सकते हैं, लाभ है।
ठीक है, ठीक है। अच्छा पांडे जी, अगले सवाल पे बढ़ते हैं। ये बताइए कितनी एक लागत आ जाती है एक एकड़ में?
एक एकड़ में वही अस्सी हज़ार रुपये लागत लगभग लग, लग जाती है।
एक लाख के आसपास लगती है।
हम्म हम्म।
ठीक है। अच्छा, एक एकड़ में अगर प्रोडक्शन अच्छा है, पौधे आपके स्वस्थ हैं, तो कितना एक उत्पादन आता है और कितना एक लाभ आप कमा लेते हैं?
उत्पादन वही मिलता है, मान के चलिए पच्चीस से तीस कुंटल मैक्सिमम शुरुआत में मिल जाता है।
ठीक है जी।
हम्म, दूसरी बार में पचास कुंटल लगभग मिल जाता है।
ठीक है जी। तो कितना एक लाभ आप कमा लेते हैं इस फसल से?
अब वो रेट के ऊपर होता है ना।
ठीक है जी।
हाँ, मान लीजिए रेट है मैक्सिमम रेट अस्सी रुपये के जी है मान लीजिए, तो वही से गुणा कर लीजिए आप, देख लीजिए कितना क्या है।
ठीक है जी। राइट, ठीक है। अच्छा पांडे जी, इसमें कौन-कौन से मुख्य रूप से बीमारियां लगती हैं और उनकी रोकथाम आप कैसे करते हैं?
वही माइट और ये white fly, mite white fly, सफ़ेद मक्खी और ये क्या नाम से इनका भुनगा चुरका, बहुत सारी समस्याएं आती हैं, लेकिन दवाई पड़ती रहती हैं, सब साफ़ होते रहते हैं। ठीक है।
ठीक है जी। और ये कितने दिन का फसल चक्र होता है पांडे जी?
अब अब लगाए मान लीजिए अगस्त में, और उसके बाद ये जाकर अप्रैल में खाली होगा खेत।
ठीक है। ठीक है जी। मतलब ये आठ से लेकर नौ महीने तक का फसल चक्र।
हाँ, अप्रैल में खाली होगा खेत भाई।
ठीक है जी। अच्छा, इरिगेशन के लिए, सिंचाई के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है?
ये ड्रिप पे लगा है,
अच्छा, ड्रिप और मल्चिंग पेपर पे।
ड्रिप ड्रिप मल्चिंग पेपर पे लगा सारा।
बिल्कुल बिल्कुल। ये देख सकते हैं किसान भाइयों, ये पूरा इन्हों इनके खेत में ड्रिप सिस्टम लगा हुआ है। ठीक है। तो अभी ये कितने दिन के पौधे हो गए हैं?
ये तो अभी पंद्रह दिन के पौधे हुए हैं।
जी, ये देख सकते हैं दोस्तों, अभी मात्र पंद्रह दिन के हैं और ग्रोथ इनकी बहुत ही अच्छी है। इसके अलावा पांडे जी अपने खेतों में लगातार जो है उर्वरक और दवाइयों का छिड़काव करते रहते हैं, पूरा ख्याल रखते हैं। पांडे जी, मिर्च के अलावा और किस किस चीज़ की खेती कर रहे हैं अभी आप?
वही केला है, अचारी मिर्च है, मिर्च है, धान, गेहूं, चना, मटर, मसूर, आलू दो हेक्टेयर लगनी है।
ठीक है, बिल्कुल। ठीक है, ठीक है। तो पांडे जी, अन्य किसान भाइयों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
अन्य किसान भाइयों के लिए कहना चाहेंगे कि खेती घाटे का सौदा नहीं है, लेकिन लगकर करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, सीखना पड़ता है, कार्यरत हमेशा रहना पड़ता है।
मेहनत करनी पड़ती, सीखना पड़ता है लगातार। जी।
चौराहा पर बैठकर खेती नहीं होती।
बिल्कुल बिल्कुल। राइट राइट।
कि अगर चौराहे पे बैठे हैं, खेत में कीड़े लगे रहें तो लगे रहेंगे, वो उसमें खेती नहीं हो पाएगी।
बिल्कुल जी, बिल्कुल। ठीक है। तो इसमें पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखी है और बेड से बेड की दूरी?
इसे थोड़ा घना कर दिए हैं हम। घना करने का ये कारण है, ये दो बार सिर्फ तोड़ाई होती है, तो ये पौधा डेवलप यहाँ तक करेगा, वहाँ तक करेगा, यहाँ तक आ जाएगा।
जी।
फल बड़ी होने, फल बड़ा होने के कारण भी निकाल लेता है ये।
राइट।
हाँ।
मतलब अभी जो मुझे दिखाई दे रहा है लगभग एक बाई एक पे लगा है।
नहीं नहीं, डेढ़ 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 फुट पे है।
अच्छा, डेढ़ डेढ़ फुट पे आप लगा रखे।
हाँ, डेढ़ फुट पे।
ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद पांडे जी इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद।